हलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल HSE Study Guide में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है Lifting Tools and Tackles के बार में जिसमें हम जानने वाले है कि Lifting Tools and Tackles कौन से होते है उसके नाम क्या है फिर उसके बाद हम जानने वाले है कि Lifting Tools and Tackles जो है वो दिखने में कैसे है यानि कि उसकी images क्या है और फिर उसके बाद हम बात करने वाले है कि ये जो Lifting Tools and Tackles है इनका क्या function होता है तो चलिए फिर शूर करते है तो चलिए अब जानते है कि Lifting Tools and Tackles जो है वो कौन से होते है उसकी images क्या है और उसका function क्या है तो सबसे पहला हमारा lifting tools and tackles जो है वो है chain block जैसा कि आप image में देख सकते हो और ये जो chain block है ये कही तरह के आते है यानि कि 2 टन के हो 5 टन के हो 10 टन के हो ऐसे कही तरह के chain block आते है जैसा कि आप image में देख पा रहे हो कि chain block का जो इस्तमाल है वो pipe को उठाने के लिए हो या फिर को आपको manually करना होता है इसमें आपको एक chain के जरीए जो है आपको उसको pull करना होता है और दूसरे chain के जरीए जो है वो आपको material को बानना होता है तो जैसे जैसे आप chain को pull करते जाओगे वैसे वैसे वो chain blocking जो capacity है और जो material की capacity है वैसे वैसे वो जो load है वो नीची उपर होते ज एक जगा से दूसरी जगा शिप्ट करने के लिए किया जाता है जैसा कि इसके पहले हमने देखा था कि chain block का जो इस्तमाल है वो material को vertical position में अगर आपको lift करना है तो उसके लिए किया जाता है लेकिन chain puller का जो इस्तमाल है वो आपको material को adjustment करने के लिए किया जाता है, यानि कि अगर pipe हो या फिर कोई भी material हो, उसको अगर आपको adjustment अगर करना हो तो chain puller का इस्तमाल किया जाता है फिर उसके बाद का हमारा lifting tools and tackles आता है वो है wave sling, जैसा कि आप image में देख सकते हो, तो ये जो wave sling है वो अलग-अलग capacity के नुसार आप image में देख पा रहे हो, कि ये जो wave bell sling है, इसका इस्तमाल आप material को उठाने के लिए lift करने के लिए कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको देखना होता है कि material की capacity कितनी है और जो wave bell sling आप इस्तमाल कर रहे हो उस material को उठाने के लिए तो उसकी load capacity कितनी है अगर उसकी load capacity वो अगर bear कर सकता है तभी आपको उस webbell sling का उस material को उठाने के लिए इस्तमाल करना है फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है wire rope sling जैसा कि आप image में देख सकते हो तो ये जो wire rope sling है इसका भी जो इस्तमाल है आप material को lift करने के लिए कर सकते हो जैसा कि आप image में देख सकते हो कि wire rope sling के जरीए जो है material को lift किया जा रहा है फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है de-shackle जैसा कि आप image में देख सकते हो और ये जो de-shackle है इसका जो इस्तमाल है वो मट्रेल को लिफ्ट करने के लिए किया जाता है जैसा कि इसके पहले हमने देखा था कि वारोफ स्लिंग के जरीए जो है हम मट्रेल को उठा रहे है या फिर वेबे स्लिंग के जरीए जो है वो मट्रेल को उठा रहे है तो इसके लिए जो है हम शैकल का इस्तमाल करते हैं और उस शैकल में जो है हम वेबे स्लिंग हो या फिर बारोप स्लिंग जो है उसको बान कर मठल को उठाते हैं जैसा कि आप image में देख सकते हो कि D-shackle का इस्तमाल कैसे किया जाता है फिर उसके बाद का lifting tools और tackles जो आता है वो है bow shackle जैसा कि आप image में देख सकते हो तो जैसा कि इसके पहले हमने देखा था D-shackle और bow shackle इसके बारे में अगर आपको detail जानकारी चाहिए जैसा कि आप image में देख सकते हो कि sling के जरिये जो है material को उठाया जा रहा है लेकिन sling और material के बीच में जो हम hold position है जहां पर sling को बादा गया है या फिर attach किया गया है वहाँ पर जो है वो bow shackle है और यहाँ पर जो है आप directly sling को इस material के साथ बाग नहीं सकते है इसलिए आपको यहाँ पर bow shackle हो या फिर d shackle हो उसका यहाँ पर इस्तमाल किया जाता है ताकि आपकी जो sling है वो damage ना हो और जो material आप lift कर रहे हो वो safely lift कर सको फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है plate clamp जैसा कि आप image में देख सकते हो तो यह जो plate clamp है यह जो है वो कई तरह के आता है जैसा कि horizontal plate clamp हो या फिर vertical plate clamp हो इस तरीके से इनके जो है वो types होते है जैसा कि आप image में देख सकते हो कि horizontal plate clamp है इसके जर यह plate को उठाया जा रहा है फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है hook chuk जिसे हम pulling lifter भी कहते है जैसा कि आप image में देख सकते हो तो यह जो hook chuk है इसका जो इस्तमाल है आप material को pulling करने के लिए कर सकते हो जैसा कि आप image में देख सकते हो कि एक side में जो है wire rope आती है और उस wire rope में जो है material को hold किया जाता है और जैसा कि आपको उसको अगर pull करना है तो यह जो liver है इसके जरीए आप उसको pull कर सकते हो इसलिए इसको pulling lifter भी कहा जाता है फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है beam clam lifter जैसा कि आप image में देख सकते हो तो यह जो beam clam lifter है इसका जो इस्तमाल है आप कोई भी जो beam हो जहाँ पर जगा नहीं हो chain log को लगाने के लिए या फिर lifting जो आपका tools and tackles है उसको लगाने की अदर जगा नहीं हो तो वहाँ पर जो है आप beam clam lifter का इस्तमाल कर सकते हो जैसा कि आप image में देख सकते हो कि यहाँ पर एक beam है और वहाँ पर beam clam का यहाँ पर इस्तमाल किया गया है और फिर उस beam clam को जो है chain log जो है वो attach किया गया है क्योंकि chain log का जो hook है वो directly आप उस beam में नहीं डाल सकते तो इसके लिए जो है आपको beam clam lifter का इस्तमाल करना होता है फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है eye bolt जैसा कि आप image में देख सकते हो तो यहाँ पर एक side में जो है वो thread दिये हुए रहते है और दूसरे side में जो है वो आपको eye shape जो है वो दिखाय देता है तो एक side में जो eye shape है वहाँ पर जो है आपकी जो sling है उसको attach किया जाता है और जो दुसरे side में thread है उसको जो है material में जो है वो फसाया जाता है जिसमें thread हो फिर उसके बाद का lifting tools and tackles आता है वो है eye to eye turn buckle जैसा कि आप image में देख सकते हो आपने देखा होगा कि ये जो turn buckle है इसका जो इस्तमाल है वो अगर आपको जो भी wire rope sling हो उसको adjustment करने के लिए किया जाता है example के लिए कि अगर एक building है और उसके उपर अगर आपको कोई भी अगर मान लीजिए sheet डालने का काम हो या फिर कोई भी अगर काम करना हो लेकिन वहाँ पर जो है आप scaffolding नहीं बना सकते हो तो वहाँ पर आपको lifeline जो है वो provide करनी होती है तो वो जो lifeline आपने जो building की उपर आपने लगाई है तो वो जो lifeline है वो एकदम tight होनी चाहिए तो उस lifeline को आपको counter weight के साथ में नीचे में attach करना होता है तो यह जो lifeline है यह tight होना चाहिए इसमें कोई भी लचक नहीं होनी चाहिए तो इस lifeline को हम turn buckle के जरीए जो है वो tight करते है क्योंकि यहाँ पर जो है दोनों side में जो है वो thread होता है और जैसे जैसे आप इसको घुमाते हो तो वैसे वैसे यह जो है वो tight हो जाता है या फिर loose हो जाता है जैसे भी आपकी work की condition हो उस प्रकार जो है आप उस lifeline को जो है इस turn buckle के जरीए जो है adjustment कर सकते हो फिर उसके बाद का lifting tool sign tackles जो आता है वो है J to J turn buckle जैसा कि आप image में देख सकते हो जैसा कि इसके पहले हमने देखा था I to I turn buckle तो यहाँ पर जो difference है वो खाली इसके shape का है इसके पहले जो हमने देखा था I to I और यहाँ पर आपको image में जो दिखाई दे रहा है यह है J to J करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हो जैसा कि हमने इसके पहले lifeline का जो है वो example लिया था तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा lifting tools and tackles के बारे में जिसमें हमने जाना कि lifting tools and tackles कोन से होते है उसके images क्या है और उसके function क्या है तो बस आज के लिए इतना ही मलता है नेक स्टूडियो में एक नए topic के साथ में तब तक के लिए take care बाई बाई